Hello Friends, आज की इस Video में हम HDFC Retirement Savings Fund के Equity Plan का रिव्यू करेंगे, देखेंगे किस टाइप के रिटर्न्स इस फंड में हमें मिल रहे हैं पास्ट में और कैसा रिस्क इसमें लिया गया है। तो चलिए Video को शुरू करते हैं। Friends, HDFC Retirement Savings Fund का Equity Plan आइडियल है रिटायरमेंट की प्लानिंग के लिए। अगर आपका रिटायरमेंट 8-10 साल दूर है तब आप इस ऑप्शन को चूज कर सकते हैं। ये फंड स्टार्ट हुआ था 26 फरवरी 2016 में। इसका एनएवी है 43.582। एनएवी होता है पर यूनिट का प्राइस। इसके रेगुलर प्लान का एनएवी 43.582 का है, चल रहा है अभी। एक्सपेंस रेशियो की बात करें तो दोस्तों एक्सपेंस रेशियो में बताता है कि कितनी मैनेजमेंट फीस ली जाएगी, वो इसका एक्सपेंस रेशियो है 1.82% का। अगर मिनिमम इन्वेस्टमेंट की बात करें तो सिर्फ हंड्रेड रुपीज लमसम और हंड्रेड रुपीज की एसआईपी से आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं है। चलिए देखते हैं किस टाइप के रिटर्न्स इस फंड में हमें मिल रहे हैं। अगर किसी ने 1 लाख इन्वेस्ट किया था तो कितना बना है इस फंड में, और कैटेगरी एवरेज से हम कंपेयर भी करेंगे। एक साल पहले अगर किसी ने 1 लाख रुपीस इन्वेस्ट किया था तो उसकी वैल्यू है 1,38,916, ऑलमोस्ट 39% का रिटर्न आया है। कैटेगरी एवरेज से ज्यादा रिटर्न इसने काफी दिया है। 3 साल पहले अगर किसी ने इस फंड में इन्वेस्ट किया है तो उसका अमाउंट बन गया है ऑलमोस्ट डबल, 1,97,000, 25% की रिटर्न आई है। 5 साल पहले किसी ने अगर इसमें 1 लाख इन्वेस्ट किया था तो अमाउंट बन गया है 2,74,000, 22% की रिटर्न आई है और कैटेगरी एवरेज की रिटर्न रही है 12.85%। अगर जब ये फंड स्टार्ट हुआ था शुरू में ही किसी ने 1 लाख रुपए डाल दिए होते तो आज उसका 4 गुना से भी ज्यादा हो गया अमाउंट, 4,35,994, 20% का रिटर्न आया है। दोस्तों एक बात का ध्यान रखना, अगर आप इस फंड में इन्वेस्ट कर रहे हो तो आपको पता होना चाहिए कि इस फंड में 5 इयर्स का लॉक इन है। 5 इयर्स से पहले आप अपना पैसा निकाल नहीं सकते हैं। चलिए एसआईपी की बात कर लेते हैं। अगर किसी ने 1000 की एसआईपी करी है इस फंड में एक साल पहले तो उसका अमाउंट बना है 14,600, 42% का रिटर्न आया है। 3 साल पहले किसी ने एसआईपी करी है तो 52,000 का अमाउंट बना है, 26% की रिटर्न आई है। 5 साल पहले किसी ने एसआईपी करी है तो 1,16,000 अमाउंट बना है, 26.85% का अमाउंट रिटर्न आया है। दोस्तों अगर आप इस फंड में एसआईपी कर रहे हैं तो आपको ये पता होना चाहिए कि इस फंड में हर इंस्टॉलमेंट आपकी 5 साल के लिए लॉक रहेगी, या जब आपकी एज 60 हो जाएगी तो पूरा पैसा अनलॉक हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल आप 10 साल इस फंड में एसआईपी कर रहे हैं और आपकी एज अभी 60 नहीं हुई है तो 10 साल के बाद आप पहले 5 साल का पैसा ही विद प्रॉफिट निकाल पाएंगे, क्योंकि इसमें हर इंस्टॉलमेंट पे आपको लॉक रहेगा 5 ईयर्स का। और इस फंड में आपको टैक्स रिबेट भी मिल जाती है अंडर सेक्शन 80C।
चलिए इसका पोर्टफोलियो देख लेते हैं। लार्ज कैप कंपनीज में 46% का इन्वेस्टमेंट है, मिड कैप कंपनीज में 10% और स्मॉल कैप छोटी कंपनीज में 20% का एक्सपोजर है। टोटल 71 स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट है। टॉप के 10 स्टॉक्स में 35% का एक्सपोजर है, टॉप के 3 सेक्टर्स में 33% का एक्सपोजर है। चलिए अब देखते हैं रिस्क रेशियोज, कैसा रिस्क लिया है इस फंड ने as comparison to category average. सबसे पहले बात करते हैं स्टैंडर्ड डेविएशन की। स्टैंडर्ड डेविएशन हमें बताता है कितना ज्यादा रिस्क है फंड में, जितना ज्यादा स्टैंडर्ड डेविएशन हो उतना ज्यादा रिस्की फंड कहलाता है। तो इसका स्टैंडर्ड डेविएशन कैटेगरी एवरेज से ज्यादा है, काफी ज्यादा है, तो वॉलेटाइल ये फंड जरूर है, हाई वॉलेटिलिटी इस फंड में है। लेकिन इसने आपने पीछे देखा रिटर्न्स भी इस फंड ने अच्छे दिए हैं। अब शार्प रेशियो में बताता है कि आ, कितना रिस्क फ्री एसेट जैसे एफडी वगैरह के मुकाबले कितना ज्यादा रिटर्न फंड दे रहा है, तो जितना ज्यादा शार्प रेशियो उतना बढ़िया रहता है। इस फंड का शार्प रेशियो कैटेगरी एवरेज से काफी ज्यादा है, तो रिस्क एडजस्टेड रिटर्न्स हमें अच्छे मिल रहे हैं इस फंड में। अगर फंड में रिस्क लिया गया है तो रिटर्न्स भी अच्छे मिल रहे हैं, ये इसका मतलब है। अल्फा हमें बताता है कि बेंचमार्क के मुकाबले फंड कितना ज्यादा रिटर्न दे रहा है, और अल्फा देखिए इसका 7 है, वहीं कैटेगरी एवरेज का 0.23 है। अगेन इससे हमें पता लगता है कि रिस्क एडजस्टेड रिटर्न्स बहुत अच्छे इस फंड में मिल रहे हैं। तो ये था friends HDFC retirement savings fund के Equity Plan का रिव्यू। नेक्स्ट Video में हम HDFC Retirement Savings के हाइब्रिड Equity Plan का रिव्यू करेंगे, जो इस फंड के मुकाबले थोड़ा कंजर्वेटिव है। तो अगर आप कंजर्वेटिव इन्वेस्टर है तो आप उस प्लान में इन्वेस्ट कर सकते हैं। पहले उसका रिव्यू आप देख लीजिएगा अगली Video में। Thank you for watching friends.